रेडियो द्वार का परिवार के सभी सदस्यों को मेरा नमस्कार एक बार फिर आज मेरे साथ प्रशान्द मगुन प्रभू है और हम बात करेंगे लाइफ सुत्रा के उपर लेकिन आज की तारीक में जो एक बहुती महत्पून विशह है जो इस देश को पूरा राम में जिसने कर रखा है वो है भगवान राम की प्राण प्रतिष्टा प्रभू जी अभी हाली में भगवान राम की प्राण प्रतिष्टा हुई है आप अध्यात्म से जुड़े में अध्यात्मिक लोगों को ग्यान देते हैं स्वाम गुरू है मैं आपसे समझना चाहूंगा कि ये जो भगवान राम की प्रान प्रतिष्टा ने पूरे देश का महौली बदल दिया है आपको क्या लगता है कि ये लोगों के जीवन पे कितना अध्यात्मिक प्रभाव डालने वाली है अच्छा प्रशने विशाल जी वैसे तो ये बहुत ही खुशी की बात है कि इतने वर्षों से जो स्ट्रगल था वो एट लास्ट कंप्लिट होकर कि अभी भगवान राम की स्थापना हुई है तो यहाँ पर ना दो प्रकार के वर्ग बन जाएंगे एक शास्त्र कहते हैं जो भगवान को सहारा बनाकर सीड़ी बनाकर अपने जीवन की इंदर त्रिप्ति और अपने पत्प्रतिष्ठा को पाना चाहेंगे दूसरे प्रकार के लोग होते हैं जो पत्प्रतिष्टा और अपने ग्यान का इस्तिमाल करते हैं सीड़ी बनाकर राम तक जाने के लिए तो दो प्रकार के गुरूप होंगे अब ये व्यक्तिकत है सब के लिए वो व्यक्ति उसको भगवान राम को स्रीडी बनाकर पत्पतिष्टा पाना चाता है या पत्पतिष्टा का इस्तिमाल करके राम की स्थापना करना चाता है तो इसमें भक्ति का बहुत बड़ा महतपूर्ण अंग होगा हमारे भारत में प्राचीन सब बिताएं हैं पहले से अनेक मंदिर हैं बद्रीना धाम, श्री जगरनात पूरी धाम, दौरीका धाम, रामेशुरम तीर्थ अनेक अनेक तीर्थ हैं तो ये जो राम मंदिर आया ये इस कारण से इतना प्रभावित हो पाया क्योंकि इसमें स्ट्रगल रही कोई भी चीज जो स्ट्रगल से निकल कर आती है उसमें लोग बहुत दादा इंट्रेस्टेटेट थे तो नो, टो अन्डूस्टेंड की क्या हुआ आन्त में इस कारण से सब में राम मैं हो गए हैं लेकिन ये लंबे काल तक राम भई नहीं रह सकते हैं क्यों क्योंकि कोई भी एक संसारी चीज हमको बहुत लंबे समय तक कनेक्ट नहीं कर से जब तक हम हिर्दय से परिवर्तित नहीं हूँ हमने भार का वातरवन बदल दिया कि मंदिर बना दिया प्राणपतिष्टा कर दी और समाज ने भी जंडे लगाकर दिपावली बना ली बहुत स्वागत कि अप्रणपतिष्टा हूई हम सब के लिए एक नया एक नई भावना है कि हम सब जाएं और योद्य हो जाकर प्रूराम के उस नवीन विग्रह का दर्शन करें परंतु साथ में ये भी याद रहें कि राम जी के विग्रह के दर्शन के साथ साथ राम जी के जो रामायन में उबदेश है जो उनके प्रसंग मारमिक प्रसंग जो हमें जीवन जीने की शैली सिखाते उन पर भी चिंतन किया जाए उनको अपने जीवन में धारन किया जाए तो instead of only worshiping God we have to follow what God has said इन भगवत गिता, महा भारत, भागवत, रामायन तो प्रभू राम के जीवन कैसे प्रसंगा जैसे प्रात काल उटके रगुनाता मात, पिता, गुरू, नवही, माता अब कितने लोग सुबह उटकर के अपने मात, पिता और गुरू को प्रणाम करते हैं या करने लग जाएंगे राम जी के आने से अगर वो यह नहीं कर रहे हैं तो फिर राम जी के आने से क्या हुआ प्रभू तो बार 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 आते हैं धर्म की स्थापना करते हैं लेकिन बार बार असुल समराज इतना बढ़ जाता है कि राम जी को लोग भूल जाते हैं तो हमें भारत में इस बात को स्थापित करना चाहिए इस खुशी के साथ साथ कभी हम ये न भूल जाएं कि राम जी को हिर्दे में बसाना भी कार है दीपक जलाने हैं बार भी और दीपक जलाने हैं दिल की अंदर भी मन का दीपक जलाओ साथ में बार का दीपक भी जलाओ राम के भजन बार गा रहे हो राम का चिंतन भी मन में करो राम का विग्रे का दर्शन भार कर रहे हो तो अंदर के नित्रू से राम की कथा के साथ अपने हिर्दे मानस पटल पर अपने हिर्दे के अंदर ठाकूर जी को विराजमान करो अगर ऐसा कोई कर पाएगा तो वो सही में लंबे काल तक जब तक प्रभू से नहीं मिलेगा, वो जीवन समाप तो नहीं होगा, बोला नहीं, अब तो मैं अपने अंतकाल तक ऐसे प्रेड़ना से रहूँगा, कि प्रभू से मिलके रहूँगा, प्रभू को मैं पाकर रहूँगा, उस भावना से जो लोग होंगे, उनकी अलग गती हो कि राम जी के आने से हमारी जो सनातन संस्था है सनातन हमारा जो विचार शैली है आज पूरा विश्च उसको मान रहा है लेकिन ये तभी मानता रहेगा अगर ये धूमिल ना हो जाए केवल नाम पृतिश्टा के अंदर इसकी हिर्दे में धारणा कराई जाए सिक्षा दी जा को स्थापना है जो दिये हैं वो जो हम भार जला रहे हैं मन के अंदर भी जलाएं और उनके हर्दे में भी अपने स्थापित करें सो वियए आपने सुना ये बहुत बड़ी बात है और आपसे भी हम निवेदन करेंगे कि जो भवान की शिक्षा हैं उनको भी घ्राण करें और उनको अपने जीवन में भी अपना है अब आपसे विदा लेते हैं बने रहें रेडियो द्वारका के साथ